हर्थिये किसान यूनियन द्वारा अगामी 15 अगस्ट को मोटे साइकल पर तिरंगा यात्रा निकालने का आयोजन किया जाएगा जिसके चलते आज लगु सच्चवाले में जिला उपायुक से द्वारा किसानों की बैठक ले गई किसानों ने अस्वासन दिया कि वह सांती प्रिय धंग से यतिरंगा यात्रा निकालेंगे किसानों के बाद में मेडिया से बातचीत करते हुए जानकारी दिया कि किसान अंदोलन एवं किसानों के पूत्रों द्वारा टोक्यो अलम्पिक में जीती गए मेडल को सम्मान देने के उद्दिस से यह यात्रा निकाली जाएगी जो नई अनाज मंडी से शुरू होकर सहर के मुक्ष मार्गों से उठे हुए वापस ट्रोल प्लाजा पर संपन्न होगी उन्होंने कहा कि किसान अपनी मांगों को लेकर धरना पर बैठे हुए हैं परंतु सरकार उनकी बातों पर गौड नहीं कर रहे आपको बता दे कि 15 अगर्ष स्वतंता दिवस के उपलक्ष में करनाल में भी स्वतंता दिवस कारेक्रम का समारों का आयोजन किया जाएगा लेकर आ रहा है वो किसान पुत्र तो यह उनको समर्पित रहेगी हम यह रैली जो है सुबह 9 बजे कठे होंगे नई अनाज मंडी करनाल वहां से हम 11-11 बजे के करीब चलेंगे जो यहां चीट रोट से होते हुए सर्विस लेंड पे सेक्टर 6 जो गवर्मनेट कॉलेज है वहां से हम एंट्री लेंगे कमेटी चौंक, कमेटी चौंक से खंडा चौंक, खंडा चौंक से हांसी रोट, हांसी रोट से कैथल फुल क्रोस करके रामनगर, प्रेमनगर आ होते हुए काच्वा फुल से वापसी ठंडी सड़क और इसके बाद जो कलपना चालवा हॉस्पिटल है वहां से निकलते हुए निर्मल कुटिया से जीडी रोट, जीडी रोट के बाद हम पस्ताडा में इसकी समाप्ति करेंगे अप्रॉक्सिमेटली देड और दो बज़े के बीच हुए सर यह जो तिरहंगा यहानत है, बास पे रहेगी ये ट्रॉली without this balance ये में जो है बाइक पे रहेगी अभी आठ से दस जार मोट सेकल होगी, तो आठ दस जार का मतलब हो गया पंदरा पी से आराद नौर्मल जंदा सफर करेगी उससे काफी दिक्कत आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि उसके लिए एक चुट्टी काला दिन है, डबल चुट्टी है, संडे और पंदरा पास्त की है, तो इसलिए ऐसा कुछ नहीं हो, और शांती पुरन रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है भी जो कुछ दिक्कत हो, जो राष्टिये प्रोग्राम है पंदरा पास पास्त का है, वो सुबह 11 बज तक निवट जाएगा, 10-10, और उसके बाद हम शुरू करेंगा, तरंगे का कोई विरोध नहीं है, तरंगे का कोई विरोध नहीं है, ये तो मान समान है हमारा से, गुरता आज करना हो से,